किया है। आज देश के सवा सौ करोड़ देशवासियों के मन में देश की सुरक्षा के लिए किंचित मात्र असुरक्षा का भाव नहीं है। सब लोग मानते हैं कि मोदी जी के नेतृत्व में ये देश सुरक्षित है। हर क्षेत्र का विकास, चाहे वो कृषि हो, उद्योग हो, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो, ग्रामीण इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो, या गाँव के अंदर ऑप्टिकल फाइबर पहुँचाने की बात हो, हर क्षेत्र के अंदर विकास हुआ है। किसानों के विकास के लिए भी बहुत सारी योजनाएँ सफलतापूर्वक हमने की है। दलित, आदिवासी और महिलाओं के लिए भी ढेर सारी योजनाएँ और उनको एम्पावरमेंट के कई सारे प्रोजेक्ट्स लेकर नरेंद्र मोदी सरकार आई और एक इस सभी वर्गों के अंदर नया आत्मविश्वास भरने का काम किया है। अर्थतंत्र को दुनिया में सबसे गतिशील अर्थतंत्र पाँचों साल बनाए रखा। ये चुनाव पहला ऐसा चुनाव था जहाँ विपक्ष की ओर से महँगाई और भ्रष्टाचार ये दोनों मुद्दे नहीं थे। बहुत लंबे समय के बाद देश की जनता ने एक ऐसे चुनाव अभियान का अनुभव किया है जिसमें विपक्ष की ओर के महँगाई का मुद्दा नहीं उठा, भ्रष्टाचार का मुद्दा नहीं उठा और एक प्रकार से हमारे अर्थतंत्र को ग्यारहवें नंबर से छठे नंबर पर, छठे पायदान पर लाने का काम ये पाँच साल में हुआ है और इसके कारण जनता में एक प्रचंड लहर नरेंद्र मोदी जी को फिर से प्रधानमंत्री बनाने के लिए खड़ी हुई थी। हमने जनवरी 16 से ही हमारे प्रचार अभियान का शुरुआत किया था। सबसे पहले देश भर में बूथ सम्मेलन कर कर, क्लस्टर सम्मेलन कर कर हमने चुनाव अभियान को आगे बढ़ाया था और लगभग लगभग डेढ़ सौ से ज़्यादा क्लस्टर सम्मेलन हमने करे थे। हमने राष्ट्रीय स्तर पर 18 समितियों की रचना करी थी, जिसमें श्री राजनाथ जी, नितिन गडकरी जी, अरुण जेटली जी, सुषमा स्वराज जी अलग-अलग समितियों का नेतृत्व करते थे और वो समितियों के तत्वाधान में ये समितियाँ लोकसभा तक नीचे बनी। प्रदेश की लगभग 29 लोकसभा चुनाव समितियाँ बनी, जिसमें कुल 435 हमारे वरिष्ठ नेता थे। लोकसभा चुनाव संचालन समितियाँ चार सौ बयासी बनी, जिसमें 7,230 कार्यकर्ताओं को जिम्मेदारी दी गई। 120 लोकसभा जो भारतीय जनता पार्टी नहीं जीत पाई थी, उसको भी हमने तीन साल से लक्ष्य बनाकर काम किया था। मुझे आज कहते हुए आनंद है कि परिणाम आएँगे तब आप इसको देख लेना। 120 में से हम 80 लोकसभा क्षेत्र लड़े हैं, बहुत अच्छी सफलता हमें मिलेगी, इसका मुझे आशा है। कुल 13 प्रदेशों में 25 क्लस्टर बनाए गए, 120 लोकसभा सीटें थी और 25 हमारे वरिष्ठ नेताओं ने ये क्लस्टर को ताकत देने के लिए संगठनात्मक और राजनीतिक दौरे किए थे। हमारे लगभग लगभग तीन हजार फुल टाइमर दो दो साल से विधानसभा क्षेत्र और लोकसभा क्षेत्र पर काम करे। शायद ही कोई ऐसा अभियान होगा जिसमें स्वयंसेवी तीन हजार पूर्णकालिक कार्यकर्ता कोई वेतन लिए बगैर पार्टी के लिए दो साल तक एक विधानसभा क्षेत्र और एक लोकसभा क्षेत्र में रहकर भारतीय जनता पार्टी के बूथों की रचना और भारतीय जनता पार्टी के राजनीतिक कार्यक्रमों को सफल कराने के लिए आगे बढ़े। मैं मानता हूं ये बहुत बड़ी बात है और पच्चीस विधानसभाओं में हमारे फुल टाइमर रहे हैं। इसके बाद में हमने ढेर सारे संगठनात्मक और राजनीतिक कार्यक्रम लिए थे। विस्तारक योजना मैंने कहा, विस्तारक योजना ली, ली, शक्ति केंद्र प्रमुख सम्मेलनों की योजना ली, मेरा बूथ सबसे मजबूत, इसके तहत प्रधानमंत्री जी ने देश भर के सभी बूथों के अंदर बात कर कर विश्व विक्रम स्थापित हो इतने कार्यकर्ताओं से सीधी बात करी थी। प्रबुद्ध नागरिक सम्मेलन हमारे लगभग चार सौ बहत्तर लोकसभा क्षेत्रों के अंदर हुए, युवा सम्मेलन 480 लोकसभा क्षेत्र में हुए, संगठन संवाद अलग-अलग स्तर पर हुआ, मेरा परिवार भाजपा परिवार, इसके तहत बहुत सारे कार्यकर्ताओं ने अपने घरों को आइडेंटिफाई करते हुए झंडा और स्टिकर लगाने का काम करा। देश भर में लगभग अड़तीस सौ विधानसभाओं में कमल संदेश बाइक रैली निकाली गई। 22 करोड़ लाभार्थियों के घर में एक ही दिन दीप जलाकर कमल ज्योति संकल्प लेकर कमल दीपावली का कार्यक्रम किया गया। मैं भी चौकीदार हूं अभियान, जो दरअसल जनता में से ही उभर कर आया था, वो मैं भी चौकीदार हूं अभियान भी देश भर के अंदर चला और भारत के मन की बात के द्वारा हमारे चुनाव संकल्प पत्र को बना के बनाने के लिए हमने बहुत सारे सुझाव इकट्ठा किए और इसमें से बहुत सारे सुझावों को लेते हुए हमारे संकल्प पत्र को हमने फाइनल स्वरूप दिया था। देश भर में हमने 161 कॉल सेंटर बनाए गए। 161 कॉल सेंटरों ने छह महीने तक काम किया और पंद्रह हजार छह सौ बयासी कॉलर्स, जिसमें से अधिकांश हमारे कार्यकर्ता थे, ये देश में, देश भर में बैठकर दो लोकसभा क्षेत्रों के बीच में एक इस प्रकार से कॉल सेंटर बने। नॉर्थ ईस्ट में बड़ा क्लस्टर बनाया था और ये पंद्रह हजार छह सौ बयासी कॉलर ने लगभग 24 करोड़ इक्यासी लाख लाभार्थियों के संपर्क करने का अभियान चलाया। बहुत बड़ा अभियान है, छह महीने में चला है। 24 लाख इक्यासी करोड़ लाभार्थी हमारी 16 राज्य सरकारें और केंद्र सरकार के मिले मिलाकर हमने करे हैं। इसके आधार पर एक बहुत बड़ा जनसंपर्क लाभार्थियों का हमने करने का काम किया। इस चुनाव की सबसे बड़ी बात रही कि नरेंद्र मोदी सरकार के किए गए काम और प्रधानमंत्री जी के लिए लोगों का जो लगाव है, इसके कारण प्रधानमंत्री जी की लोकप्रियता के कारण ढेर सारे वॉलंटियर्स हमें प्राप्त हुए, जो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता नहीं थे, परंतु भारतीय जनता पार्टी फिर से चुनकर आए और प्रधानमंत्री जी फिर से नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधानमंत्री बने। इसके लिए काम करने वाले करोड़ों लोगों को मैंने इस चुनाव में देखा है। नमो ऐप के माध्यम से, नमो मर्चेंटाइल्स के माध्यम से और माइक्रो डोनेशन के माध्यम से हमारे चुनाव अभियान को ढेर सारे वॉलंटियर्स ने गति दी। मैं भी चौकीदार अभियान, चाहे बुजुर्ग हो, युवा हो, पुरुष हो, महिला हो, किसान हो, मजदूर हो, नौकरी करने वाला हो या जर्नलिस्ट भी हो, सभी प्रकार के लोगों ने मैं भी चौकीदार हूँ अभियान के साथ अपने आप को संबंध पाया। फिर एक बार मोदी सरकार, ये अभियान भी लोगों में से ही उठा, नारा भी वॉलंटियर्स ने ही बनाया, आएगा तो मोदी ही, मोदी है तो मुमकिन है। ये सारे नारे इस बार हमारी पार्टी ने नहीं दिए, ये सारे नारे वॉलंटियर्स ने दिए, पार्टी ने उनको आगे बढ़ाया और जनता ने स्वीकारा। मैंने चुनाव अभियान में लंबे समय तक देश का दौरा किया है। जब फिर एक बार मोदी सरकार का नारा हम शुरू में लगाते थे मार्च में, तो फिर एक बार बोलते ही सामने से मोदी सरकार का जवाब आता था। अंतिम चार दिनों के चुनाव में फिर एक बार मोदी सरकार का नारा बदलकर जनता ने ही बार बार मोदी सरकार का नारा बना दिया। फिर एक बार मोदी सरकार माइक में बुलाते थे तो लोग सामने से बार बार मोदी सरकार ये नारा बुलाते थे। मित्रों, इसके साथ में जो प्रधानमंत्री जी ने दौरा किया है इसकी भी मैं थोड़ी डिटेल देना चाहता हूं और मैं बहुत गर्व के साथ कह रहा हूं क्योंकि श्री नरेंद्र मोदी भारतीय जनता पार्टी के प्रधानमंत्री है। देश की आज़ादी के बाद जितने भी चुनाव अभियान है इसका कोई भी स्टडी कर सकता है। हम स्टडी करने के बाद मैं ये कह सकता हूं कि सबसे ज़्यादा परिश्रमी चुनाव अभियान, सबसे ज़्यादा विस्तृत चुनाव अभियान और सबसे ज़्यादा जनता को संपर्क करने वाला चुनाव अभियान हमारे नेता नरेंद्र मोदी जी ने किया है। भारतीय जनता पार्टी चुनाव को लोकतंत्र का एक महोत्सव मानती है। सिर्फ ये कहने की बात नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के सर्वोच्च नेता और देश के प्रधानमंत्री ने शायद ही देश का कोई ऐसा कोना रहा होगा जिसके अंदर फरवरी से लेकर मई तक दौरा नहीं किया होगा। फरवरी से लेकर मई तक के चुनाव अभियान के अंदर ढेर सारी जगहों पे कार्यक्रम हुए। चुनाव की घोषणा के बाद अभियान की शुरुआत की बात करें तो 28 मार्च 2019 से मेरठ से उत्तर प्रदेश से हमने शुरुआत की और कुल 122 बयालीस जनसभाओं को मोदी जी ने संबोधित किया है। चार रोड शो किए हैं और इन जनसभाओं में कंजर्वेटिव अनुमानित संख्या एक करोड़ पचास लाख से ज्यादा लोगों के साथ नरेंद्र मोदी जी ने सीधा संपर्क स्थापित किया था। लगभग दस हजार से ज्यादा पार्टी के वरिष्ठ कार्यकर्ताओं के साथ मंच के नीचे मोदी जी ने संवाद कर कर चुनाव के कामकाज का जायजा लिया है और ढेर सारी योजनाओं के लाभार्थियों के साथ चुनाव अभियान की व्यस्तता में भी नीचे जो उनके लिए पंडाल बनता है सभा के पीछे वहां मुलाकात की है। आयुष्मान भारत योजना हो, उज्ज्वला योजना हो या दिव्यांगों को जिनको सहायता मिली है, ये सारे दिव्यांगों के साथ बातचीत करना हो, ऐसे लगभग लगभग सात हजार से ज्यादा लाभार्थियों के साथ उन्होंने संवाद किया है और योजना नीचे तक पहुंची नहीं पहुंची इसकी पृच्छा भी करी है। लगभग एक दिन में कई बार पांच से ज्यादा जनसभाओं को संबोधित किया है। एक लाख पांच हजार किलोमीटर यात्रा देश भर में की है। तीन दिन ऐसे हैं जिसमें चार हजार किलोमीटर से ज्यादा यात्रा प्रधानमंत्री जी ने स्वयं की है। अधिकांश जनसभाएं 40 डिग्री से 45 डिग्री के तापमान में संपन्न हुई। उच्चतम रैली का स्तर स्थान रुद्रपुर उत्तराखंड में रहा। सबसे गर्म 46 डिग्री टेम्परेचर में इटारसी मध्य प्रदेश में हुई और सबसे ठंडा 18 डिग्री टेम्परेचर एलो अरुणाचल में सभा हुई। एक दृष्टि से ये ऐसा अभियान था जिसमें 80 डिग्री से 46 डिग्री तक टेम्परेचर के अंदर प्रधानमंत्री जी अभियान चलाते रहे, मगर सब जगह चुनावी गर्मी 50 डिग्री से ज्यादा ही थी, जनता के अंदर चुनावी गर्मी ज्यादा थी। लगभग कई प्रकार के कार्यक्रमों करते हुए मोदी जी ने एक विस्तृत जनसंपर्क अभियान चलाया है। जहां तक मेरा सवाल है, मेरा भी लगभग लगभग कुल मिलाकर एक सौ तीन सौ बारह लोकसभा पर जाना हुआ जनवरी से लेकर मई तक। एक सौ इकसठ जनसभाएं चुनाव की घोषणा के बाद हुई, 18 रोड शो हुए, लगभग।